Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं Rashmi Sachan और स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर। चलिए चलते हैं आज की वीडियो की तरफ।
बनाने जा रहे हैं दोस्तों आज हम cheese kachori. इसे बहुत ही सरल तरीके से बनाएंगे और बहुत ही टेस्टी होती है खाने में। तो वीडियो को प्लीज़ like कीजिएगा अगर पसंद आए और तो सभी के साथ शेयर कीजिएगा। एक बड़े बर्तन में 100 ग्राम लिया है मैदा और 50 ग्राम गेहूं का आटा। अब हम इसमें डालेंगे 2 टेबलस्पून तेल या घी। मोयन के लिए अच्छी तरह से इसे मिलाएंगे जिससे कि इसकी जो टेक्सचर है वो ब्रेड क्रम जैसी हो जाए, यानी कि मोयन जब आप होल्ड करें आटे को तो थोड़ा सा ये बंधना चाहिए। फिर हम इसमें पानी डालकर जैसे नॉर्मल आटा लगाते हैं उसी तरह से ना ही ज़्यादा टाइट ना ही ज़्यादा गीला, एकदम मीडियम सॉफ्ट डो हम रेडी करेंगे, चिकना डो। आप इसे पूरी तरह गेहूं के आटे से भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। इसी तरह से खस्ता cheese kachori बनकर तैयार होगी। आटा लग गया है तो कवर करके इसे पाँच मिनट के लिए रख देंगे रेस्ट होने के लिए। यहाँ लिए हैं उबले आलू, दो बड़े साइज़ के उबले आलू लिए हैं। इसे अच्छी तरह से मैश कर लेंगे। तो आज हम जो बना रहे हैं इसमें आठ Kachori बनेगी। तो डेढ़ कप हमने आटा लिया है, डेढ़ सौ ग्राम आटा लिया है। तो इसमें आठ Kachori एकदम परफेक्ट आठ Kachori बनकर तैयार होगी। और दो मैंने यहाँ पर आलू लिए हैं, आप कम या ज़्यादा कर सकते हैं क्वांटिटी अपनी ज़रूरत के हिसाब से। अच्छी तरह से आलू को मैश करना है जिससे कि कोई गुठलियाँ ना रहें। अब हम इसमें डालेंगे इसे थोड़ा तीखा बनाने के लिए लाल मिर्च का पाउडर, नमक डालेंगे अपने स्वाद के हिसाब से और मिर्च भी अपने ही स्वाद के हिसाब से आपको लेनी है। थोड़ी सी हरी मिर्च बारीक काट कर डाल देंगे एक्स्ट्रा फ्रेशनेस के लिए। और प्याज डालेंगे इसमें बारीक काट करके, इससे एक बढ़िया क्रंच आएगा और फ्लेवर आएगा। अगर प्याज खाना पसंद नहीं करते हैं तो प्याज मत डालिए। अब हम इसमें डालेंगे आमचूर का पाउडर। आमचूर का पाउडर यहाँ पर आधा चम्मच लिया है। इसके साथ ही भुना जीरा का पाउडर यानी रोस्टेड क्यूमिन पाउडर, थोड़ा सा नमक मैंने और डाल लिया है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब यहाँ ऑरिगेनो डालेंगे, पिज़्ज़ा सीजनिंग जो होती है, क्योंकि हम cheese kachori बना रहे हैं तो उसके साथ में ऑरिगेनो बहुत बढ़िया जाता है। तो अगर आपके पास ऑरिगेनो नहीं है तो आप इसमें ना डालें, ऐसे ही इसे बनाएं सिंपल फ्लेवर के साथ में। अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लीजिए जिससे कि नमक मिर्च वगैरह अच्छे से मिक्स हो जाए। जब हमारी ये स्टफिंग मिक्स हो जाएगी अच्छी तरह से तो हम इसके बॉल्स बना लेंगे, यानी कि लोई का ऐसे गोल गोल जैसे मैं बना रही हूँ ना इसी तरह से। इससे क्या होगा कि स्टफिंग की जो बॉल्स होंगे वो ये इवन साइज़ में बनेंगी, तो बाद में कोई Kachori मोटी कोई Kachori पतली ऐसी नहीं रहेगी, सब इवन बनेगी और आपको एक आइडिया भी लग जाएगा कि कितनी Kachori के लिए कितनी बॉल्स बनानी है। तो बस ऐसे रफली बॉल्स बना लीजिए और बॉल्स बनाकर स्टफ़ करने से बहुत ही आसानी रहती है। इधर आटा भी अच्छी तरह से चिकना है, बढ़िया फूल गया है, यानी कि सेट हो गया है, चिकना हो गया है मुलायम आटा। तो अब हम इसके भी आठ बराबर हिस्से कर लेंगे या फिर आप जितने करना चाहें अपने हिसाब से उतने कर लीजिए। यहाँ सूखे मैदे का इस्तेमाल हम नहीं करेंगे, बिल्कुल भी, ना ही मैदा ना ही आटा, उससे हमारी Kachori का टेक्सचर सही नहीं आएगा। अब एक लोई लेनी है, इसे हल्के हाथों से फ्लैट करना है, बीच में थोड़ा मोटा ही रखना है, साइड में आप पतला कर सकते हैं। स्टफिंग वाली बॉल लेंगे और बीच में एक पिज़्ज़ा का क्यूब रख देंगे, सॉरी चीज़ का क्यूब रख देंगे। कोई भी चीज़ ले सकते हैं, प्रोसेस्ड चीज़, मोजरेला चीज़। और बस जैसे मैं दिखा रही हूँ बिल्कुल इसी तरीके से सिंपल तरीके से हल्के हाथों से इसे सील करना है और हल्के हाथों से इसे फ्लैट कर दीजिए। हथेली की मदद से ज़्यादा इसे बड़ा नहीं करना है, ना ही इसे बेलना है। इसी तरह से हम दूसरी बनाएंगे, इसे भी हल्के हाथों से फ्लैट कीजिए आटे को। इसके बाद में आलू की स्टफिंग रखिए, बीच में रखिए चीज़ का क्यूब और इसके बाद इसे हल्के हाथों से मैदा को सेंटर में लाते हुए बस सील करना है। और इस तरह से करेंगे तो इसकी सीलिंग जो है बहुत बढ़िया होगी। अगर इसकी सीलिंग अच्छे से नहीं हुई तो कचौरी फट जाएगी और उतना बढ़िया टेक्सचर नहीं आएगा। बीच में चीज़ का क्यूब है तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है कि वो बाहर ना निकले। अब यहाँ पर तेल है, तेल आपको ज़्यादा गर्म नहीं लेना है, पहले बस मीडियम हॉट ऑयल में ही इसे छोड़ देना है और ज़्यादा इन्हें हिलाना डुलाना नहीं है, यानी दो मिनट तक आप इन्हें बिल्कुल मत छेड़िएगा। एक बार ये अच्छी तरह से तेल में गीली हो जाए यानी डूब जाए तो आप इन्हें दो मिनट तक धीमी आंच करके छोड़ दीजिए। धीमे धीमे बबल्स आएंगे और उससे जो कचौरी है वो अंदर तक पकती है। तेज़ कर देंगे तो बाहर से इतनी ज़्यादा पहले ही पक जाएगी, फिर आप इसे crispy होने तक यानी खस्ता होने तक नहीं पका पाएंगे क्योंकि फिर ये जलने लगेगी। दो मिनट बाद आप इसे पलट लीजिएगा और पलटने के बाद में इसे धीमे धीमे आंच पर ही वापस से पकाना है। धीरे धीरे बस इसी तरह से फ्लिप करते रहना है, फ्लेम को ज़्यादा नहीं बढ़ाना है कहीं पर भी। बढ़िया जब इस तरह का कलर आ जाएगा तो हम इन्हें निकाल लेंगे। और इसी तरह से सारी कचौरियाँ आपको फ्राई करनी है। शुरुआत में धीमी आंच में ही फ्राई करिएगा तो ही बढ़िया कचौरी बनकर तैयार होगी। बहुत ही खस्ता बनी है ये कचौरी, अंदर तक पक गई हैं। इसी तरह से आप सारी कचौरियाँ फ्राई कीजिए। चलिए अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। कचौरी जब ठंडी हो जाएगी तो ये और भी ज़्यादा खस्ता हो जाएगी। अगर गर्म रखेंगे, गर्म खाएंगे तो उतनी ज़्यादा बढ़िया नहीं लगेगी। थोड़े से इसे ठंडा ज़रूर होने दें, तभी इसका पूरी तरह से जो खस्तापन है वो आ पाएगा। अब हम इसे टोमेटो सॉस या किसी भी आप मीठी चटनी, अपनी मनपसंद चटनी के साथ में सर्व करें। देखिए कितना बढ़िया चीज़ अंदर पिघल गया है। बहुत ही अच्छी तरीके से जो हमारी कचौरी है वो खस्ता हुई है। तो उम्मीद है आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। सो प्लीज़ आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी कचौरी लगती हैं। वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए इसी तरह की आसान और अमेजिंग रेसिपीज़ के लिए।